खापरखेड़ा पुलिस स्टेशन अंतर्गत रेलवे चौक की मुख्य बाजारपेठ सिंधी डॉक्टर दवाखाने के सामने रात पौने दस बजे युवक की गला काटकर हत्या कर दी गई। सदर घटना से परिसर में दहशत का माहौल बन गया है। प्राप्त जानकारी अनुसार प्रशांत मुकेश घोड़ेसवार उम्र तीस साल, वार्ड नंबर चार, इंदिरा नगर, आबादी, नहर मोहल्ला, खापरखेड़ा ऐसा मृतक का नाम बताया जा रहा है। सदर घटना में मृतक अविवाहित था। वह कैसिनो गेम पार्लर एवं पेटी कॉन्ट्रैक्ट का काम करता था। साथ ही मृतक पर विविध पुलिस थानों में आपराधिक मामले भी दर्ज है। इतना ही नहीं तो वह आपराधिक वृत्ति का भी रहने की बात कही जा रही है। सदर घटना में अज्ञात आरोपी ने धारदार शस्त्र से मृतक युवक का गला रेंद कर हत्या कर दी। घटना के बाद आरोपी तुरंत घटनास्थल से फरार हो गए। मृतक का गला कटने पर ब्लीडिंग ज्यादा होने से प्रशांत ने घटनास्थल पर ही दम तोड़ दिया। घटना के वक्त मुख्य बाजार पेठ में कुछ कुछ दुकानें शुरू थी। कई लोगों ने मृतक का गला काटते हुए देखने की चर्चा भी थी। घटनास्थल के बाजू में राज बाबा बियर बार भी है, लेकिन मृतक को कोई बचा नहीं सके। सदर घटना बियर बार के सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई है। बताया जा रहा है कि बियर बार के बाजू में किसी लोगों का झगड़ा होने की जानकारी खापरखेड़ा पुलिस को बताई गई। चंद मिनटों में खापरखेड़ा पुलिस घटनास्थल पर पहुंची, लेकिन तब तक अज्ञात आरोपियों ने प्रशांत का मर्डर करके घटनास्थल से फरार हो चुके थे। सदर घटना में सीसीटीवी के आधार पर शोध मुहिम जारी थी। इस घटना में पहले मृतक और आरोपी के मित्र थे। कुछ पुरानी रंजिश के चलते हत्या होने की चर्चा हो रही थी। घटना का पंचनामा कर शव को पोस्टमार्टम के लिए मेयो अस्पताल nagpur में भेजा गया। अज्ञात आरोपियों के विरुद्ध मामला दाखिल कर आरोपियों की खोजबीन शुरू है। INBCN NEWS के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजबी की रिपोर्ट।